पानी की पाइपलाइन में लीकेज के चलते मरम्मत के लिए आज रहा शटडाउन। प्रभावित इलाकों में कल से मिलेगा पानी।
दुर्ग नगर पालिका निगम क्षेत्र अंतर्गत मंगलवार को पाइपलाइन लीकेज होने के कारण शट डाउन किया गया था। इससे शहर के कई क्षेत्रों में जलापूर्ति आंशिक रूप से प्रभावित रही। इसी कड़ी में दुर्ग के GE Raipur road Rajendra park के करीब 400 एमएम राइजिंग पाइपलाइन लीकेज हो गई थी, जिसे मरम्मत के कारण शटडाउन किया गया था, जिसके बाद पूरी तरह से पाइपलाइन सुधार कार्य किया जा रहा है। इसके बाद बुधवार से उन प्रभावित इलाकों में जल प्रदाय शुरू हो जाएगा। यहाँ हम बता दें कि बुधवार को सभी क्षेत्र के जल प्रदाय सामान्य रूप से किए जाएंगे और इस असुविधा के लिए खेद जताते हुए महापौर धीरज बाकलीवाल, आयुक्त लोकेश चंद्राकर और जल कार्य प्रभारी संजय कोहले ने प्रभावित क्षेत्रों के नागरिकों से अपील की थी। ग्रैंड ACN न्यूज़ के लिए दुर्ग से Naseem Faruki की रिपोर्ट।